स्क्रीनिंग टेस्ट में केवल टॉपर्स को बुलाने की तैयारी में आयोग। अभ्यर्थी बोले, सभी सीईटी पास बुलाए जाएं। सीईटी पास अभ्यर्थी कर सकेंगे पदों के लिए आवेदन, आयोग केवल पदों से चार गुना को बुलाएगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ग्रुप सी की विज्ञापित की गई इकतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस पदों को लेकर एक और बड़ा पेंच फंसा है। आयोग ने स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए भी शेड्यूल जारी कर दिया है। इन पदों के लिए आवेदन तो सभी सीईटी पास साढ़े तीन लाख अभ्यर्थी कर सकेंगे, लेकिन स्क्रीनिंग टेस्ट का मौका केवल पदों से चार गुना अव्वल अभ्यर्थियों को ही मिलेगा। आयोग ने इस फैसले से सीईटी पास अभ्यर्थियों में रोष है। अभ्यर्थियों ने मांग की है कि स्क्रीनिंग टेस्ट में सभी सीईटी पास को मौका दिया जाए, नहीं तो आंदोलन किया जाएगा। हालांकि इस मामले में अंतिम फैसला क्या होगा, यह तो पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट तय करेगा। पहले से यह मामला हाईकोर्ट में विचाराधीन है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग अब group c bharti को पूरा करने के लिए तैयारियों में जुट गया है। आयोग की तैयारी है कि तेरह मई से लेकर पंद्रह जुलाई तक सभी पदों को लेकर स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाए। आयोग द्वारा जारी नोटिफिकेशन में कहा गया है कि सोलह मार्च से पाँच अप्रैल तक आवेदन किए जाएंगे। इस आवेदन प्रक्रिया तो सभी सीईटी पास को मौका मिलेगा और वह अपनी पसंद के अनुसार पदों के लिए आवेदन कर सकेंगे, लेकिन आयोग पदों के मुकाबले केवल चार गुना अभ्यर्थियों को मेरिट के अनुसार ही स्क्रीनिंग टेस्ट का मौका देगा। ऐसे में मध्यम स्तर के अभ्यर्थियों को परेशानी बढ़ सकती है। टेस्ट के बाद जो अव्वल होगा उसे नौकरी दी जाएगी। स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए सभी सीईटी पास को मौका दिया जाए, ये अभ्यर्थियों ने कहा है। अभ्यर्थियों ने चेताया, आयोग ने फैसला वापस नहीं लिया तो होगा बड़ा आंदोलन।